सच्छ बड़ी हपसी आ रही थी मुझे तो इसलिए तो मैं चुपचाप फड़ा हुआ थी आड़े सर पर दो खून सवार थी अब जबातों में आकर तो मुझे गूली मार देदी तो किस्मत का खेल भी कमा लगब एक तरफ तुम मुझे मारना चाहती हो और दूसी तरफ ये वहरा पती राधे मुझे बचाना चाहती है एक बात तो आच्टाय हो गई है मोड़ी राधे के होते हुए मुझे किसी सुरक्षा कवज की ज़रूरत नहीं तुम तो शुक्र मनाव भगवान का कि राधे तुम्हारे और मेरे बीच में आगर खड़ा नहीं हो गया नहीं तो अपने पती की खत्या का बोज देकर पुरी जिन्दगी बतानी पड़ती तुम्हां राधे जितना वफादार पती है उससे कहीं ज़्यादा वफादार नौकर है मेरे मुझे निकली हर बार इसके लिए ब्रह्म्ह वाक्र है मेरे एक इशारे पर यह अपनी पत्नी तक को बेच सकता है हट हो गई एहसान परामोशी की राधे ने आपके जान बचाए उसका एहसान मानने के बजाए आप उसी की बुरही करें ठाकुर आपको भवान का शुक्रियादा करना चाहिए कि आपको इतनी अच्छी किसमत भी बहुत खुशनसीब हैं आप कि आपके पत्मी राधे की मूबोली मा है यह रिष्टा ना होता ना तो आज हालात कुछ और होते फाकुर आप राधे की अच्छाए को कभी नी समझ पाएंगे कभी नहीं क्योंकि खुद कभूल कर किसी और के लिए जीना तो आप जानते हैं नहीं आप सिर्फ और सिर्फ अपने लिए जीतें सिर्फ अपने लिए पता नहीं कितनी गलत फेमिया पाल रखी हैं तुमने हमोने राधे मेरे लिए जीता है और मेरे लिए मर भी सकता है अगर आज मैं इसके सीने पर बंदू क्तान करता हूँ कि राधे मैं तुझे मारना चाहूँ तो यह हस्तरस्ते मरने के लिए तैयार दिया है जो राधे आया ना देखा आज एक बार फिर तुम्हारा विश्वास हा रहे है लेकि इसमें गलती तुम्हारी नहीं है तुम्हारी याददाश थी इतनी कमज़़ वो राध तुम कैसे बूल जब मैं तुम्हारे कमरे में तुम्हारे साथ को आगरात मनाने है और तुम्हारा पती राधे बाहर खड़ा पहरा दे रहा है अब तुम कहोगे की उस वक्त तुए कुछ जानता है नहीं था कुछ समझता है नहीं था लेकिन आज आज तुए सब कुछ जानता है मेरे इरादों से अच्छी तरह वाकिव भी है फिर भी मुझे इस बात का यकीन है इराद है मुझे तुम्हारे साथ कुछ भी करने से रोकेगा नहीं जराज मैं उसकी नज़ों के सामने तुम्हारा तब भी इसके चेहरे की एक रेखा भी नहीं लेगा देखना चाहती है तो देखी लो इसी बहाने तुम्हे अपने पती के प्यार को आजमाने का मौका तो मिलेगा रादे तुम्हारी पत्नी ने मुझे पर बंदुग तान कर बहुत बड़ी गल्ती की और हम मैं उसे इस गल्ती की सजा देने जा रहा हूँ